आज बेटा हम भाषा माधुरी का पाठ अठारह, बेट्टिना का साहस पढ़ने जा रहे हैं। तो सुनिए। बेट्टिना बेजगार्ड लंदन, इंग्लैंड में रहती है। वह नृत्य नाटिकाओं में प्रमुख भूमिकाएँ निभाती है। नृत्य उसका शौक और आय दोनों का साधन है। जब वह 19 वर्ष की थी, तब उसके साथ एक भयानक दुर्घटना हुई। उसके माता पिता उन दिनों इंग्लैंड के एक दूसरे नगर में रहते थे। उस दिन अवकाश था, अवकाश यानी छुट्टी थी। वह पूरा आराम करना चाहती थी। वह भोजन की सामग्री लेने के लिए घर से बाहर निकली। भोजन की सामग्री यानी भोजन का सामान लेने के लिए घर से बाहर निकली। वह पैदल चलने वालों के लिए सुरक्षित रास्ते से सड़क पार कर रही थी। तेज गति से आ रही एक कार ने उसे टक्कर मारी। वह गाड़ी के ऊपर गिरी और आगे के शीशे से टकराई। शीशा चूर चूर हो गया। कार चालक ने तेजी से ब्रेक लगाई। बेट्टिना लगभग तीन मीटर ऊँचा उछली। सड़क पर लगी लोहे की सुरक्षा बाड़ से टकरा कर वह धड़ाम से सड़क पर गिरी। उसका सिर फट गया, चेहरा लहूलुहान हो गया। टांग के निचले हिस्से में बहुत चोट लगी। वह बुरी तरह घायल थी। शरीर का प्रत्येक भाग जख्मी था। वह अचेत हो गई। टेरिस लेविस और उसकी पत्नी जिल सवार थे। उन्होंने हवा में उछलती बेट्टिना को देखा और कार रोक दी। उनकी पत्नी ने कार फोन से एंबुलेंस को सूचना दी। जब डॉक्टर लेविस उसके पास पहुँचे तो उसकी नाड़ी नहीं चल रही थी। एक अन्य कार चालक डैन फोर्ड ने अपनी कार रोकी और दुर्घटना स्थल पर पहुँचा। उसने बेट्टिना को सांस देने का प्रयत्न किया। कुछ देर के बाद उसकी नाड़ी फिर से चलने लगी। उसे एंबुलेंस से अस्पताल पहुँचाया गया। डेढ़ घंटे बाद उसके माता पिता अस्पताल पहुँचे। बेट्टिना जीवित थी उस लेकिन पूरा शरीर बुरी तरह घायल था। दाईं टांग आठ और बाईं भुजा दो जगह से टूट गई थी।
खोपड़ी में गहरी चोट थी। शरीर के अन्य हिस्सों में गहरे घाव थे। कई घंटों के अथक प्रयास, अथक मतलब बहुत अधिक प्रयास करने के बाद, कई घंटों के अथक प्रयास और शल्य चिकित्सा द्वारा चिकित्साओं ने उसे नया जीवन दिया। चिकित्सकों ने उसे नया जीवन दिया। अस्पताल के बिस्तर पर लेटे लेटे वह छत को निहारती और सोचती कि शायद अब वह कभी नृत्य नहीं कर पाएगी। यह सोचकर उसकी आँख से बेबसी के आँसू बहने लगते। अक्सर उसके मन में यह विचार आता कि संकल्प और अब अभ्यास से एक दिन फिर वह पहले की तरह नृत्य नाटिकाओं में नृत्य कर पाएगी। संकल्प यानी निश्चय। उसकी समस्याओं का यही अंत नहीं था। अधिक दवाओं के कारण उसके गुर्दों में खराबी आ गई। वह सोचती, जब घिसट घिसट कर ही जीना है तब वह बची ही क्यों। बेटिना कहती है, एक दिन मैं बहुत निराश थी। जीवन में कहीं कोई आशा की किरण शेष नहीं थी। मैं सुबक सुबक कर रोने लगी। मेरी एक सेविका ने निराशाजनक बातें सुनी। प्यार से उसने मेरे सिर को सहलाते हुए कहा, तुम्हारा नया जन्म एक विशेष उद्देश्य के लिए हुआ है। उद्देश्य यानी एक विशेष लक्ष्य के लिए हुआ है। उसके इन शब्दों ने मेरी सोचने की दिशा ही बदल दी। चिकित्सकों ने बेटिना को बिस्तर पर ही लेटे रहने की सलाह दी। चिकित्सकों की सलाह ना मानते हुए वह एक टांग की सहायता से शौचालय जाने लगी। उसे भयंकर पीड़ा होती, लेकिन वह उफ तक नहीं करती। धीरे धीरे उसकी टांगों में गति और लचक बढ़ने लगी। एक माह अस्पताल में रहने के बाद वह घर लौट आई। उसके माता पिता टांगों की मालिश के लिए उसे निकट के एक तरण ताल में ले जाने लगे। वह घर में अनेक प्रकार की शारीरिक अभ्यास करती। उसने कदम से कदम मिलाकर जब चलने का प्रयास किया तो दर्द से चिल्ला उठी। कुछ दिन के असहनीय दर्द को झेलने के बाद उसकी टांगों में शक्ति का संचार होने लगा। इस मोड़ पर उसके जीवन में शिक्षक बेरी का प्रवेश हुआ। किसका प्रवेश हुआ? शिक्षक बेरी का प्रवेश हुआ। बेरी उसकी प्रतिभा और दृढ़ संकल्प शक्ति से परिचित था। बेटिना ने उसके सामने नृत्य केंद्र में जाने की इच्छा व्यक्त की।
बेरी ने उसे हर तरह सहयोग का आश्वासन दिया। आश्वासन यानी दिलासा दी। छह माह की कठोर साधना के बाद जब उसने संगीत की लय और ताल के साथ नृत्य का पहला कदम उठा, कदम रखा तो उसे बहुत कठिनाई हुई। धीरे धीरे एक वर्ष बीत गया। बेटा यहाँ बया लिखा है, इसको गया कर देना आप। उसकी दाईं टांग में लगे धातु के टुकड़े हटा दिए गए। इससे सबको अपनी टांगों का संतुलन बनाने में सहायता मिलने लगी। सफलता अभी दूर थी, वह प्रयास करती रही। दो वर्ष बाद नृत्य नाटिका में काम किया। उसकी सफलता में उसकी सफलता में समूचा समागार तालियों तालियों की गड़गड़ाहट से गूंज उठा। धीमे धीमे बेटिना फिर उसी शिखर पर पहुँच गई जिस पर वह दुर्घटना से पहले थी। बेटिना ने अपने प्रयासों से सिद्ध कर दिया, जहाँ चाहा वहाँ रहा। अर्थात जहाँ आपकी अंदर से इच्छा है आ, मतलब कुछ करने की, तो वहाँ आपका जो अगर शारीरिक रूप से अगर आप ठीक नहीं भी हैं तो भी आप सब कुछ कर सकते हैं। तो आपने ये पाठ के कठिन शब्द और शब्दार्थ अपनी नोटबुक में लिखने हैं।